गुरु जी राधे रादे राधी गुरुजे मम कानफूर छीले से आ sommes थोह बैने यह पसा शूड़ी यह चोट और गुरु जी हम शुनाज से शूड़ी ओंवारी दीराधे आधा एक सबलाँ से दो पारने से हैं लेकिन गुरुजी जबसे हमने आपको टीवी पर आपकी भागवत सुनी है तब ते हमारी सारी समस्या खतम हो गई है और गुरुजी हम सुबह ते साम तक ट्रिंग करते थे और जुगा खेलते थे घर में बिल्कुल नहीं रहते थी हमारी बहने जानती है लेकिन मेरी पत्नी आपकी भागवत हमको जबर्जत्ती सुनाती थी और आपकी ऐसी ध्या हुए मुझे मैं आपको टीवी पर भोग लगाता हूं और चार चार बार लट्डू को भोग लगाता हूं तो गुरुजी मेरी पत्नी अभी गाउं में है वह सबसे बड़ी आपकी भक्त है तो उसको अपने गाउं के कम से कम 10 लोगों को अपने सुधारा भी और आपकी कथा गरगर सुनाई हमने घर जाके हमारे आप टीवी इन्वाइटर लगा है तो हम सब लोगों को बुला कि आपकी कथा सुनाते हैं और पूरा टाइम देते हैं सर लेकिन मेरा एक यह मित्र है यह कभी-क अब भी गुष्पधिती आप आसिर बाद इसको देरी जिसे चाएंगे भी बात करा हूं कई हो घ्र जाम इतर देग एक बेटा है तब शराप को उसना पिलाते हो जिलाएं तो फोड़ी सिसको पिलाया था भूु कि ज़ता पेटेश को फिलाना चीए की नहीं क्यों पिलाना आपने सीखा है तो बच्चों को भी तो जिम्मदार आप होंगे और महाराजी ये डेली पीते थे इनको अमने कई बार सुधारा है तो यह कभी गभी 10 या 15 दिन में पीते हैं तो महाराजी आपकी कृपा इनको भी हो जाए इनका भी परिवार बच जाए और हमारे गाउं में आपके द्वारा कही परिवार बच गये हैं इसके लिए आपके चल्डों में कोट कोट पर आप नहीं पीएंगे इनको दो भी अकुपाई को